साथियों, आज से 46 साल पहले 1977 में अमेरिकी Space Agency नासा ने दो ऐसे अंतरिक्ष यान धरती से रवाना किए थे जिनका उद्देश्य ब्रह्मांड में मौजूद ग्रहों और उसके उपग्रहों के बारे में जानकारी जुटाना और उससे भी आगे जाकर जानकारी हासिल करना है, यानी होलियोस्फीयर की बाहरी सीमाओं पर या उससे भी आगे की जानकारी हासिल करना है। साथियों, वॉयजर यान पृथ्वी से भी कुछ ऐसा ले जा रहा था जिससे यदि इस यान का कोई एलियंस जैसे दूसरी दुनिया से सामना हो जाए तो वो उन्हें हमारी पृथ्वी पर पाई जाने वाली मानव जाति के बारे में संदेश दे सके। जी हां, इसके साथ एक ऐसा ग्रामोफोन जिसके एक तांबे की गोल्ड प्लेटेड डिस्क जोड़ी गई थी जिसमें रोते हुए बच्चे की आवाज रिकॉर्ड की गई, पक्षियों, हवाओं, लहरों की आवाजें, भिन्न भिन्न तरह के संगीत, तस्वीरें और 55 अलग अलग भाषाओं में शुभकामनाएं रिकॉर्ड करके भेजी गई थी। कुल मिलाकर इसमें हर वह संभव वस्तु रखी गई जो किसी को धरती और वहां रहने वाले प्राणियों की जानकारी दे सके। दोस्तों, हम इंसानों ने चांद पर कदम रख लिया है, स्पेस स्टेशन बना लिया है, मंगल ग्रह पर कॉलोनी बसाने की दिशा में काम कर रहे हैं। यहां तक कि सूरज, जिसके कोर का टेम्परेचर 1.5 करोड़ डिग्री सेल्सियस है, उसके करीब भी अपने पाका सोलर प्रोब नाम का एक Space Craft भेज चुके हैं। ऐसे में कहा जा सकता है कि हमने space को काफी कंट्रोल कर लिया है और उसके बारे में बहुत सारी जानकारी हासिल कर चुके हैं। लेकिन ये बिल्कुल गलत है, क्योंकि आपको जानकर हैरानी होगी कि इतने सालों में दुनिया भर की स्पेस एजेंसीज की लाखों कोशिशों के बावजूद भी हमने ब्रह्मांड का सिर्फ 4% हिस्सा ही एक्सप्लोर किया है। हालांकि इसके रहस्यों से पर्दा उठाने के लिए हम आए दिन नए नए स्पेस मिशन लॉन्च करते रहते हैं और उन्हीं मिशन में से एक था वॉयजर प्रोग्राम, जिसे 1977 में नासा ने लॉन्च किया था। इस मिशन में दो Space Craft अंतरिक्ष की गहराइयों में भेजे गए थे, जिसमें से एक वॉयजर 1 और दूसरा वॉयजर 2 था। दोस्तों, ये Space क्राफ्ट्स ने हमसे अरबों दूर मौजूद दुनिया की ऐसी ऐसी तस्वीरें भेजी जिसने scientists की नींद उड़ा दी। लेकिन सवाल ये है कि आखिर वॉयजर ने ब्रह्मांड में ऐसा क्या देखा? ये प्रोग्राम कब तक चलता रहेगा और ये कब तक हमें दुनिया से जुड़ी इंफॉर्मेशन को साझा करता रहेगा? आइए वॉयजर की नजरों से एक नई दुनिया की सैर करते हैं और जानते हैं ब्रह्मांड के कुछ अनसुलझे रहस्यों के बारे में।
तो साथियों, आज से 46 साल पहले नासा एक ऐसे Space Craft को अंतरिक्ष की घोर अंधेरी दुनिया में भेजता है जिसका मकसद था हमसे करोड़ों किलोमीटर दूर मौजूद शनि और जुपिटर ग्रह के बारे में जानकारी इकट्ठा करना। साथ ही इसका काम उनके चंद्रमा के बारे में भी जानकारी इकट्ठा करके पृथ्वी पर सेंड करना था। इन सब लक्ष्यों को अपने साथ लेकर वॉयजर Space Craft अपनी मंजिल की तरफ तेजी से बढ़ रहा था और हर गुजरते वक्त के साथ ऐसी ऐसी तस्वीरें भेज रहा था जिसमें ब्रह्मांड का एक ऐसा रूप सामने आया जिसकी हम इंसानों ने कभी कल्पना भी नहीं की थी। वॉयजर Space Craft न सिर्फ दूसरी दुनिया के रहस्यों से पर्दा उठाने के लिए आगे बढ़ रहा था, बल्कि अपने साथ पृथ्वी से भी कुछ ऐसा ले जा रहा था जिससे एलियंस को हमारे बारे में संदेश मिल सके। यह अपने साथ एक ऐसा ग्रामोफोन लेकर जा रहा है जिसमें पक्षी, हवाओं, लहरों और अलग-अलग तरह के संगीत को रिकॉर्ड किया गया। इसके अलावा इस गोल्डन ग्रामोफोन में कई तरह की वीडियोस भी डाली गई थीं। आपको बता दें कि वॉयजर Space Craft में अपना कंट्रीब्यूशन देने के वाले साइंटिस्ट कार्ल सागन के बेटे निक सागन की आवाज भी इस ग्रामोफोन में डाली गई थी, जिसमें वो इंग्लिश लैंग्वेज में एलियन का अभिवादन कर रहे हैं। इसके अलावा हमें नहीं पता कि इंग्लिश, हिंदी या दुनिया की ऐसी कौन सी भाषा है जिसे एलियन समझते हैं। इसलिए इस डिस्क में नासा ने 55 अलग अलग लैंग्वेजेस में भी शुभकामनाएं रिकॉर्ड की थी। वॉयजर Space Craft में भेजे गए इस ग्रामोफोन को हाई क्वालिटी के तांबे से बनाया गया है और इसकी खासियत यह है कि ये 1 अरब साल तक इसमें रिकॉर्ड सभी चीजें सही सलामत रखेगा। आपको बता दें कि वॉयजर 1 को वॉयजर 2 से 15 दिन बाद लॉन्च किया गया था और अगर रफ्तार की बात की जाए तो वॉयजर 2 से बहुत ही ज्यादा फास्ट था। यही रीजन है कि यह Space Craft एस्ट्रॉयड बेल्ट के एरिया को बाद में लॉन्च होने के बावजूद भी वॉयजर 2 से पहले ही पार कर गया था। करीब 2 साल की लंबी यात्रा करने के बाद यह Space Craft 5 मार्च 1979 को जुपिटर प्लेनेट यानी बृहस्पति ग्रह के करीब पहुंच गया और वहां से जुपिटर और उसके चांद की हाई रेजोल्यूशन तस्वीरें खींच के धरती पर भेजने लगा। इस Space Craft ने जुपिटर के चुंबकीय क्षेत्र के बारे में जानकारी सेंड की। अपने सफर के दौरान इस Space Craft ने जुपिटर के मून ईओ की तस्वीर भी भेजी, जिसने सबको हैरान कर दिया। इस Space Craft ने ईओ पर वोल्केनो होने की पुष्टि की, जिससे साफ होता है कि जिस तरह से हमारे पृथ्वी पर ज्वालामुखी फटते हैं, वैसे ही इस चंद्रमा के ऊपर भी विस्फोट होते रहते हैं। वॉयजर जब जुपिटर के करीब से गुजर रहा था तो उसने लगभग 19,000 तस्वीरें क्लिक की और पृथ्वी पर भेजी, जिससे वहां से जुड़ी कई नई नई चीजों के बारे में पता चला।
जुपिटर को पार करते हुए ये space सैटर्न यानी शनि ग्रह की तरफ चल दिया। काफी लंबी यात्रा के बाद आखिरकार 12 नवंबर 1980 को यह यान शनि ग्रह के करीब पहुंच गया था। अगर हम इसके और शनि के बीच के सबसे कम दूरी की बात करें तो वो 1,23,000 किलोमीटर के करीब थी। साथियों, अब हर किसी के लिए शनि ग्रह के आसपास घूमती हुई रिंग एक बहुत बड़ी मिस्ट्री बनी हुई थी, जिसके बारे में वॉयजर 1 ने कई अहम जानकारियां सेंड की। इतना ही नहीं, इसने एक और नए रिंग की खोज की जिसके बारे में हमारे वैज्ञानिक कुछ भी नहीं जानते थे। यहाँ पर रहते हुए उसने शनि ग्रह के कई चंद्रमाओं की खोज की, जिनमें से एक था सैटर्न का मून टाइटन। जब इस Space Craft ने टाइटन की तस्वीर पृथ्वी पर भेजी तो इसने सबको हैरानी में डाल दिया। इस Space Craft ने सूचना दी कि इस मून टाइटन पर जिस तरह के एटमॉस्फेयर और वातावरण है, वैसा मानव जाति की उत्पत्ति से पहले पृथ्वी का हुआ करता था। ऐसे में अगर वहां पर भी पृथ्वी के साथ जो प्राकृतिक घटनाएं हुई, अगर वैसा ही होता है तो काफी संभावना है कि उस जगह पर जीवन पनप सकता है। अब सैटर्न प्लेनेट को गुड बाय करने के बाद वॉयजर 1 Space Craft बहुत दूर अंतरिक्ष की गहराइयों में चल दिया और जाते जाते उसने पृथ्वी की ओर मुड़कर 14 फरवरी 1990 को पृथ्वी की एक आखिरी तस्वीर ली, जिसे पेले ब्लू डॉट के नाम से जाना जाता है। इस तस्वीर को 6 अरब किलोमीटर की दूरी से लिया गया था, जिसे क्लिक करने के बाद वॉयजर 1 ने अपना कैमरा बंद कर दिया और मानो अलविदा कहते हुए किसी गहरे अंधेरे में नई दुनिया की तलाश में निकल पड़ा।
Voyagers have traveled farther and lasted longer than any other spacecraft in history. They are so distance from Earth, real
अगस्त 2012 में वॉयजर 1 हमारे सौर मंडल की boundary, जिसे हेलोस्फीयर कहा जाता है, उसे पार करके इंटरस्टेलर space में प्रवेश कर गया और इस तरह से ये पहला Space Craft बना जो हमारे सौर मंडल से बाहर निकलकर इंटरस्टेलर space में दाखिल हुआ है।
magnetic field's intensity at a distance of 94 astronomical units.
वहीं इसके पहले लॉन्च किए गए Space Craft वॉयजर 2 को इस जगह पहुंचने में और 6 साल का समय लग गया और ये नवंबर 2018 में इंटरस्टेलर space में एंटर हुआ था। नासा के वैज्ञानिकों के अकॉर्डिंग वॉयजर 1 और 2 का लाइफ स्पैन सिर्फ 10 साल के लिए ही थे, लेकिन लकीली 4 डेकेड्स गुजरने के बाद भी आज तक वो सही काम कर रहे हैं। इंटरस्टेलर space में प्रवेश करने के बाद इसने काफी सारा डेटा पृथ्वी पर सेंड किया, जिसमें से एक बहुत डरावनी प्रतीत होने वाली आवाज थी। इसने और भी कई सारे साउंड रिकॉर्ड करके भेजे, जिसे ध्यान से सुनने पर हम जैसी आवाज सुनाई देती है। लेकिन आपको बता दें कि अब धीरे धीरे इन Space Craft के काम करने की ताकत कमजोर होती जा रही है और ये हमसे इतनी ज्यादा दूरी पर हैं कि उनके भेजे गए इंफॉर्मेशन को पृथ्वी पर रिसीव करने में बहुत कठिनाइयों का सामना करना पड़ता है। हालांकि नासा ने इन सिग्नल्स को जल्दी और आसानी से कैच करने के लिए पूरी दुनिया में जगह जगह सैटेलाइट डिश लगा रखी है। पृथ्वी से इन Space Craft को संपर्क करने के लिए यहां से लगभग 20 किलोवाट का सिग्नल भेजा जाता है, जिसे वॉयजर तक पहुंचने में 20 घंटे से भी ज्यादा का समय लग जाता है। इसके बाद यान का एंटेना उस सिग्नल को कैच करके वहां से भी 20 किलोवाट का सिग्नल पृथ्वी पर सेंड करता है, जो यहां तक पहुंचते पहुंचते बहुत ही वीक हो जाता है। ऐसे में जब पृथ्वी तक आता है तो उसे डिटेक्ट करना एक बहुत ही चुनौती भरा टास्क बन चुका होता है। जो वैज्ञानिक इस मिशन से जुड़े हुए हैं उनका कहना है कि इस समय वॉयजर एक ऐसी जगह पर मौजूद है जहां पर सर्द मौसम और अंधेरे के सिवा कुछ भी नहीं है। ऐसे में उसके खराब हो चुके टूल्स को बंद किया जा चुका है और इस सर्द जगह पर बिजली बचाकर उसे गर्म रखने की मदद की जा रही है। फिलहाल ये यान पृथ्वी से 159.756 एस्ट्रोनॉमिकल दूरी पर है। आपको बता दें कि एक एस्ट्रोनॉमिकल यूनिट में लगभग 15 करोड़ किलोमीटर्स होते हैं। इसी से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि ये यान हमसे कितनी ज्यादा दूरी पर मौजूद है और ये दूरी हर एक सेकंड के साथ बढ़ती ही जा रही है। ऐसे में ये कहना मुश्किल है कि हम कब तक इस Space Craft से संपर्क बनाकर रख सकते हैं, क्योंकि इसमें लगी बैटरी भी अपने जीवन के आखिरी चरण में है। वैज्ञानिकों का मानना है कि जैसे जैसे वॉयजर Space Craft हमसे दूर होता जा रहा है, हमें उससे संपर्क करने में उतना ही ज्यादा समय लग रहा है और हो सकता है कि 2025 तक इसकी बैटरी भी पावर सप्लाई करने लायक ना बचे। ऐसे में इसके उपकरण बंद हो सकते हैं और हमारा इन Space Craft से संपर्क टूट सकता है। तो जब ऐसा होगा तब हमें लगेगा कि मानो space की अंधेरी दुनिया में हमने अपने एक साथी को खो दिया। आज के लिए बस इतना ही। वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करना और अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करें। मिलते हैं जल्दी ऐसी ही एक और वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।